हेलो दोस्टो एक और मज़िदार वीडियो में आपका स्वागत है भारत में पारले किसी के भी लिए अंजान नाम नहीं है हर घर में इसका कोई न कोई प्रोड़क्ट मिल ही जाएगा फिर चाहे वो टौफी हो बिस्किट हो केक हो पानी हो या फिर फूर्टी या एपिफीज पारले प्रोड़क्ट की ओरिजिनल कंपनी हाउस ओप पारले है जिसकी शुरुवात 1928 में हुई लेकिन कनफेक्शनी बनाने की पहली फैक्टरी 1929 में सुरू हुई बाद में ओरिजिनल कंपनी तीन अलग अलग कंपनियों में बढ़ गई पारले पहली भारतिया फूट कं जिसे लगतार चार सालों तक मॉंडे सिलेक्शन आवार्ड मिले आए जानते हैं इसी पारले के सफर के बारे में हाउस ओप पारले को मोहन लाल दयाल चौहान ने 1928 में सुरू किया था वो स्वदेशी मोमेंट ट्रे काफी परभावित थे चौहान फैमली सिल्क के वैपारी कर दोंगे सिलेक्ट है लेकिन फिर मोहन लाल ने कनफैस्रि बिजनेश में उतरने का फैसला किया मोहन लाल गुषे किन्व किलार को सीखने के लिए जर्मनी भी गहे थे जब वह लाटे तो इनके साथ जरूरी मसीनरी भी थी जिसे वह साथ हजार रुपया में इंपोर्ट कर के भारत लाये थे, केवल 12 लोगों ने सुरू की फैक्टरी, पारले की कनफैसिनी बनाने की पहली फैक्टरी की सुरुवात 1929 में केवल 12 लोगों से हुई थी, दरासल एक पुराने फैक्टरी को मोहनलाल ने खरीद कर रिफर्विस किया था, जिन 12 लोगों से सुरुवात वे family member ही थे, अपनी चमता और योगिता के अनरूप इन में से कोई engineer था और कोई manager था और कोई confessional maker था फैक्टरी मुंबई के वीले पारले गाओं में थी, इसलिए इसी इलाके के नाम पर company का नाम पारले रखा गया था company का पहला product एक orange candy थी, 1938 में आया पहला बिस्कीट पारले ने साल 1938 में अपना पहला बिस्कीट पारले गुलू को लांच किया, पारले गुलू को बिस्कीट लगतार 12 वर्षों तक भारत में बेट सेलिंग बिस्कीट रहा, बाद में यही बिस्कीट पारले जी कहलाया company ने 1981 से 85 के बिस्कीट का नाम बदला, पारले जी में जी का मतलब है गुलकोज, 1982 में पारले जी का पहला टीवी कमर्सियल आया, 2001 में पहली बार company पारले जी को कागज की packaging के बज़ए नई plastic wrapper packing में लेकर आई, जो काफी सस्ता पढ़ता था को जानकर हैरानी होगी कि चाइना अपनी हर एक चीजों को हर एक डेस में बेचता है, लेकिन भारत का पारले जी चीन में बेचा जाता है, और चीन का सबसे ज़्यादा खरीदे जाने वाला बिस्कीट पारले जी है, 2013 में पारले जी में खुदरा बिकरी में 5000 करोड आकरा प बेचने वाली कंपनी है पारले जी पर दिखने वाली लड़की का नाम नीरु देश पांडे है नीरु देश पांडे जब चार साल की थी तब उसी समय पारले जी कंपनी के लिए वो तस्विर किचाई थी और आज उनकी उम्र 90 वर्स से जादा हो गई है तो दोस्तों मीर आप को पारले जी से रिलेटर सभी जानकारी इस वीडियो में मिल गई होगी वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें